Hello everyone, welcome to my channel. I am Neha Narang. तो आइए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास उन सभी स्टूडेंट्स के लिए इम्पोर्टेंट है जो ट्वेल्थ क्लास का म्यूज़िक का प्रैक्टिकल देने जा रहे हैं। cbse बोर्ड के जो बच्चे हैं उन लोगों के लिए वीडियो जो है ये काफ़ी इम्पोर्टेंट रहेगा। आ, आपको म्यूज़िक का प्रैक्टिकल जो है आपसे क्या-क्या पूछा जाएगा, किस तरीके से आपको musicpractical की जो है तैयारी करनी है, या फिर कहीं आपको म्यूज़िक का जो प्रैक्टिकल देने से बहुत ज़्यादा डर लग रहा है कि आप क्या करें, कैसे तैयारी करके जाएं, तो वो सभी बातें जो आज डिस्कस करने वाले हैं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। इसके अलावा आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं जिसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। whatsapp group से जुड़ सकते हैं जिसका नंबर जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ट्वेल्थ क्लास के जो म्यूजिक का प्रैक्टिकल है, सबसे पहले जो हमें जानकारी होनी चाहिए वो ये जानकारी होनी चाहिए कि आप लोगों का सिलेबस क्या है। आ, बहुत कॉमन, बहुत आ, मतलब आपको इसके बारे में पूरी कंप्लीट जानकारी हो कि आपके सिलेबस का, आपके सिलेबस में क्या-क्या है। जैसे अगर हम बात करें, आपका साइड में जो है सिलेबस दिया हुआ है, जैसे आपके फर्स्ट यूनिट में क्या थी, ग्राम की परिभाषा, मूर्छना की, कर्ण, खटका, मुर्की, ये सारी परिभाषाएं हैं। सेकंड यूनिट में आपका क्या है, संगीत प्रजात ग्रंथ है। थर्ड यूनिट में आपकी जो है जीवन परिचय है फयाज खां का, बड़े गुलाम अली खां का, कृष्ण राव शंकर पंडित का। फोर्थ है आपका तानपुरे को स्वरों में मिलाने की विधि, और फिफ्थ है आपका रागमाल को उसका परिचय और उसकी स्वरलिपि। तो ये आपका ट्वेल्थ क्लास का सिलेबस है जिसके बारे में आपको कंप्लीट पता होना चाहिए कि आपका सिलेबस क्या है। आ, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है आप, अगर आप प्रैक्टिकल देने जा रहे हो तो। ठीक है, नेक्स्ट बात आपको क्या ध्यान में रखनी है। अब आपको सिलेबस पता चल गया कि क्या सिलेबस है आपका। नेक्स्ट जो हमारा प्रैक्टिकल में इंपॉर्टेंट पार्ट रखता है, जो आपका प्रैक्टिकल का पार्ट है, कि आपकी एक यूनिट है जिसमें है तानपुरे को स्वरों में मिलाने की विधि। <coughs> ये विधि जो है आपको अच्छे से आनी चाहिए क्योंकि आपके प्रैक्टिकल में आता है और आप बाकायदा प्रैक्टिकल के सिलेबस में देख सकते हैं, इसमें ये टॉपिक आपका है। ठीक है, तो तानपुरे के चार स्वर होते हैं, बात आपको पता है। तानपुरे में सॉरी कुल चार तार होते हैं, ठीक है। तो तानपुरे के चार तारों को जो है कैसे मिलाया जाता है, तो पहला तार जो होता है आपका किससे मिलाया जाता है, मंद्र सप्तक के पास से। दूसरा तार जो है आपका दूसरा और तीसरा तार जो है जोड़ी का तार कहलाता है जो कि सा से मिलाया जाता है। और लास्ट फोर्थ तार जो है आपका मंद्र सप्तक के सा से मिलाया जाता है। ठीक है, अगर किसी राग में प स्वर वर्जित हो जाता है तो उस कंडीशन में हम क्या करते हैं, म स्वर से मिला देते हैं। ठीक है, अगर किसी राग में प और म दोनों ही नहीं लग रहे तो उस कंडीशन में हम क्या करते हैं, मंद्र सप्तक के नी से मिला देते हैं। और दूसरा तीसरा तार आपका जोड़ी का तार कहलाता है, ये आपके एज इट इज रहते हैं, सा स्वर से ही मिलाए जाते हैं। और फोर्थ तार जो है मंद्र सप्तक के साथ से मिलाया जाता है। दूसरा तीसरा तार मध्य और फोर्थ तार जो है आपका मंद्र सप्तक के साथ से मिलाया जाता है। ध्यान रखिए, पहला और चौथा तार जो है आपका किससे मिला मिलाया जा रहा है, मंद्र सप्तक से। दूसरा तीसरा आपका मध्य सप्तक से। तो ये आपके तानपुरे के चार तार को जो मिलाने की विधि है कि स्वर कैसे मिलाए जाएँगे, ये पूरी विधि आपको अच्छे से आनी चाहिए। ये भी आपको मैंने करवा दी, ये इंपॉर्टेंट बात है आपकी दोनों सिलेबस और तानपुरे को स्वर में मिलाने की विधि। नेक्स्ट हम बात करते हैं जो इम्पोर्टेंट होता है हमारा प्रैक्टिकल में, जो हमारा प्रैक्टिकल का सिलेबस है, ठीक है। आप किसी भी राग में छोटा ख्याल कर सकते हैं, धमार, तराना, ठीक है। ये तीन चीजें जो है आपको प्रैक्टिकली सुनानी होती हैं, मतलब इनकी स्वरलिपि सुनानी होती है छोटे ख्याल की, धमार की और तराना की। लेकिन अगर आप तीनों चीजें नहीं कर सकते, एटलीस्ट आप किसी भी राग की छोटे ख्याल की स्वरलिपि जो है आपको गानी जो है जरूर आनी चाहिए। तीनों चीजें ही आपको गानी आनी चाहिए, प्रैक्टिकल का पार्ट है ये, और नहीं तो कम से कम आपको छोटा ख्याल जो है गाना आना चाहिए, ठीक है। और स्वरलिपि के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट बच्चे जो है बात पूछते हैं कि भी हम इस स्वरलिपि को कैसे याद करें, किस तरीके से करें। इसका बेटा कोई भी शॉर्टकट नहीं है। स्वरलिपि आपको जैसे जैसे आप स्वरलिपि को गाते जाओगे, जितनी बार उसके गाने की प्रैक्टिस होगी वैसे ही स्वरलिपि आपको याद हो जाएगी। ये जो राग है इसको कोई रटा नहीं जाता है। आप कोई जो सोल्यूशन मांग रहे हैं कि किस तरीके से हम इसको रट लें, किस तरीके से याद कर लें, तो रागों को कभी भी रटा नहीं जाता है। गाओगे देन आपको ऑटोमेटिक स्वरों की पहचान होगी, स्वरों की प्रैक्टिस होगी, आपको ऑटोमेटिक वो स्वर जो है याद हो जाएँगे, ठीक है। तो आप तीनों चीजें नहीं कर सकते तो छोटा ख्याल तो आप कम से कम जरूर करें, जो कि आपके पेपर के बोर्ड के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्लियर। इसके अलावा आपको एक बात और ध्यान रखनी है, आप किसी भी राग में कर सकते हैं, मालकोस, भैरव, बागेश्वरी, तीनों राग में किसी में भी जो आपको इजी लगे। अब आपको एक बात ध्यान जो रखनी है वो है आपका जो सिलेबस का मालकोस राग है ना, फिफ्थ यूनिट है जो हमारी। एट लीस्ट मालकोस राग का जो परिचय है इसको तो आप बहुत अच्छे से करके जाएँ, ठीक है। जैसे मालकोस राग का थाट क्या है, जाति क्या है, वादी संवादी क्या है, ये बात तो कम से कम आपने करनी ही करनी है। स्वरलिपि चाहे आप सुना पाओ या नहीं सुना पाओ, लेकिन आप परिचय जो है कम से कम जरूर करके जाएँ, ठीक है। आप लोगों को काफी हेल्प मिलेगी। और इसके बाद आपका जो है, आपको जो आपका सिलेबस था कंप्लीट, उसके बारे में आपको कंप्लीट जानकारी होनी चाहिए। कंप्लीट सिलेबस जो है आपको कम से कम लर्न होना चाहिए। और मोस्ट इंपोर्टेंट बात, जो कुछ भी आप अपनी प्रैक्टिकल फाइल में टॉपिक्स लिख कर जा रहे हो वो आपको आने चाहिए। प्रैक्टिकल फाइल जब आप प्रेजेंट करते हो तो इसका मतलब यही है कि आपने वो चीज़ करी है प्रैक्टिकली और तभी आपने उसको लिखा है फाइल के अंदर, ठीक है। तो प्रैक्टिकल फाइल में आपका जो कुछ लिखा है वो आपको आना चाहिए। आपने फाइल बनाई है उसको अच्छे से रीड करें क्या है उस फाइल के अंदर जब प्रैक्टिकल देने जा रहे हैं। ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट बातें जो है मैंने आपको बता दी हैं कि प्रैक्टिकल के लिए आपको कैसे अपने आप को प्रिपेयर करना है, सिलेबस लर्न करना है, तानपुरे को स्वर मिलाने की विधि अच्छे से करनी है, प्लस में आपको किसी भी राग में छोटा ख्याल धमार तराना करना है, जो आपको इजी लगे आप कर सकते हैं एक राग में, नहीं तो कम से कम छोटा ख्याल ज़रूर करें। और कंप्लीट सिलेबस जो है आपको लर्न होना चाहिए, प्रैक्टिकल फ़ाइल जो आपने बनाई है उसके बारे में कंप्लीट जानकारी होनी चाहिए। तो thank you so much.